तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel V for value में। आज हम लोग बात करने वाले हैं NMDC लिमिटेड के बारे में। जानेंगे कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं, कंपनी के वर्किंग एरिया क्या है, हमें किस माइंडसेट से इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहिए और क्या हम इससे फ्यूचर में कोई टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। सो ये सारी बातें आज आपको जानने को मिलेंगी इस वीडियो में, तो इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। So without wasting any time let's start the video. But उससे पहले ऐसी ही वीडियोस रेगुलर बेसिस पर प्रोवाइड होने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करेगा ताकि आपको हमारी हर एक वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिल सके। So let's move to the point. Then basically बता देना चाहूँगा, कंपनी बेसिकली काम करती है माइनिंग का। इसमें ये extraction, processing, transportation, marketing and logistic, ये सारा काम यही कंपनी करती है। इसके अलावा जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे, company generated economic value as well, मतलब हमारी इकोनॉमी के लिए भी ये कंपनी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Then बात करते हैं कंपनी के कुछ की इंपॉर्टेंट रेशियोज के बारे में। तो जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, कंपनी का लगभग थर्टी सेवन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है, जो कि इसे एक लार्ज कैप कंपनी बनाता है। पी रेशो थ्री का है, पी वी रेशो वन का है। डिविडेंड यील्ड यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा देखने को मिल रहा है, लगभग सिक्स परसेंट का। बट अगर आप बात करें यहाँ पे उनके लास्ट वन ईयर के रिजल्ट्स की, तो ये लगभग आपको तीस परसेंट का डाउन ट्रेंड दिखा रखा है। इसके पीछे क्या रीज़न होता है, कैसे ये चीज़ चलती है, मैंने इसके ऊपर एक सेपरेट वीडियो बना रखी है, the dark secret of dividend. तो अगर आप लोगों ने वो नहीं देखी तो ऊपर आई बटन पर क्लिक करके आप वो देख सकते हैं। Then आप जैसे कि देख पा रहे होंगे कंपनी के ऊपर टोटल डेप्ट है लगभग दो हज़ार करोड़ का। इसके इक्वल में बात करेंगे कंपनी के कैश की, तो वो लगभग पाँच हज़ार आठ सौ करोड़ का कंपनी कैश इक्विवेलेंट रख रही है। सो आप कह सकते हैं कंपनी ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री है। सेल्स ग्रोथ की बात करें तो थर्टी वन परसेंट की सेल्स ग्रोथ है। प्रॉफिट ग्रोथ यहाँ पे सेवेंटी थ्री परसेंट देखने को मिल रहा है। कंपनी का आर ओ ई लगभग ट्वेंटी वन परसेंट है और कंपनी का आर ओ सी लगभग ट्वेंटी नाइन परसेंट है, जो कि एक काफ़ी अच्छा नंबर माना जाता है। कंपनी के प्रमोटर्स की होल्डिंग यहाँ पे सिक्सटी परसेंट की देखने को मिल रही है, जो कि आपको आगे चल के पता चलेगा कि कौन होल्ड करता है इस कंपनी को। Then जैसे कि देख पा रहे हैं सेल्स ग्रोथ कंटिन्यूसली बढ़ते हुए देखने को मिल रही है, प्रॉफिट ग्रोथ भी कंटिन्यूसली बढ़ते हुए देखने को मिल रही है। सेम वही चीज़ आर ओ ई और आर ओ सी में भी देखने को मिल रही है। डेप्ट टू इक्विटी रेशियो भी ज़्यादा नहीं है, लगभग पॉइंट जीरो सेवन का, जो कि मैंने आपको बताया ऑलमोस्ट डेप्ट फ्री आप कंसिडर कर सकते हैं कंपनी को। Then बात करते हैं कंपनी के कुछ फाइनेंशियल्स के बारे में। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं कंपनी लास्ट पास्ट ईयर से कुछ खास अच्छा रेवेन्यू अर्न नहीं कर रही थी, बट दो हज़ार इक्कीस में और दो हज़ार बाईस का जो इनका अपकमिंग स्टेटमेंट आ रहे हैं, इसमें कंपनी काफ़ी अच्छे तरीके से अपने बिजनेस को एक्सपैंड कर रही है और रेवेन्यू में इंक्रीमेंट ला रही है। सेम वही चीज़ इनके नेट इनकम में भी आपको देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। Then बात करते हैं कंपनी के कैश फ्लो की, तो वो भी आपको सिग्निफिकेंटली बढ़ता हुआ देखने को मिल रहा है। और ये चीज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है क्योंकि जैसे कि आप इस ग्राफ में देख पा रहे हैं, कंपनी इन पैसों को काफ़ी अच्छे तरीके से अपनी सब्सिडरीज में इन्वेस्टमेंट करती है, जिससे कि आने वाले टाइम पे इन्हें अच्छे रिटर्न्स प्रोवाइड हो सकते हैं। Then बात करते हैं कंपनी के होल्डिंग्स के बारे में। तो आप जैसे कि देख पा रहे हैं लगभग सिक्सटी परसेंट की होल्डिंग यहाँ पे आपको प्रमोटर्स की देखने को मिल रही है, म्यूचुअल फंड की लगभग सिक्स परसेंट की, और ऑलमोस्ट अदर्स में आपको देखने को मिल रहा है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल, जो कि सिक्सटीन परसेंट की होल्डिंग रख रखी है। और जैसे कि आप यहाँ पे साइड में देख पा रहे हैं, ये इनके टॉप ट्वेंटी फाइव इन्वेस्टर्स हैं जिन्होंने ये सारी होल्डिंग्स रख रखी है। इनमें टॉप नाम जो आता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया, यानी जो कंपनी होती है ये कंपनी बेसिकली रन करती है गवर्नमेंट के द्वारा।
इसके अलावा आप जैसे कि देख पा रहे हैं L I C health plus insurance ने भी इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट कर रखी है, ऑलमोस्ट 14 परसेंट स्टेक ले रखा है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। देन ऐसे ही काफ़ी सारे यहाँ पे म्यूचुअल फंड और अदर डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशंस है जिन्होंने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखी है। और इनके अलावा बात करें तो यहाँ पे 16 परसेंट जिसमें फॉरेन इन्वेस्टर्स और रिटेलर्स आते हैं, जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। सो आप ये सब देख के आप ये समझ सकते होंगे कि कंपनी का एक शेयर होल्डिंग पैटर्न काफ़ी ज़्यादा मजबूत है और काफ़ी स्ट्रॉन्ग हैंड में आपको देखने को मिल रहा है। देन बात करते हैं कि क्या हमें इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। देखिए दोस्तों, अगर आप इस कंपनी में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं for the long term investment, तो मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहूँगा, आप ये सोच के मत इन्वेस्टमेंट करिएगा कि ये कंपनी आपको एक मल्टी बैगर रिटर्न देगी, क्योंकि आप देख सकते हैं कंपनी ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा स्टैब्लिश हो चुकी है और मैं नहीं समझता कि आने वाले टाइम पे इतनी ज़्यादा इंडिया या इंडिया के बाहर कोई ऐसी ग्रोथ है माइनिंग के सेक्टर में जो कि इस कंपनी को एक मल्टी बैगर बना सके। सो लास्ट हम बात करते हैं कि क्या हमें इसमें इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए। जी हाँ, हमें बिल्कुल इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए, but just a significant amount. ज़्यादा बड़ा अमाउंट हमें इन्वेस्टमेंट करने की ज़रूरत नहीं है, हम थोड़ा सा अमाउंट इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। आप बाय कर सकते हैं इस शेयर को ऑलमोस्ट 120 टू 115 के बीच में। टारगेट्स जो मैं इस कंपनी को देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा 160 टू 170 के बीच में। टाइम ड्यूरेशन जो मैं इसे देना चाहूँगा वो रहेगा मेरा वन ईयर का। सो अगर आप एक सेफ इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं जिसमें आपको अच्छा रिटर्न्स भी प्रोवाइड हो तो आप इसमें इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। सो आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि क्या आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने वाले हैं, और अगर हाँ तो एक बार अपनी तरफ से भी कंपनी के फंडामेंटल ज़रूर चेक करिएगा। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अगर आपके पास थोड़ा सा और समय है इन्वेस्टमेंट को देने के लिए तो मेरी ये डार्क सीक्रेट ऑफ डिविडेंड वाली वीडियो आप ज़रूर देखिएगा, क्योंकि ये भी आपको एक काफ़ी बड़े स्कैम से होते हुए बचाएगी। सो जल्दी मिलते हैं ऐसी एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए stay safe and good bye. Thank you दोस्तों।